अपने दुख या सुख के प्रती सचेत होना जीवन धारा में बहना है ये है श्री भगवान का आज का सूत्र और अब गुलबरगा से रामपुरी का चमतका एक बार मुझे रायजूर जाकर वापस गुलबरगा आना था रायजूर पहुचकर अपने सारे नियत कार्वे पूरे करके मैं अपने कपने लोटाया चुकि मेरे सारे कार्वे जल्दी ही ने बढ़ गए थे मैंने तैक किया कि आराम कर लूँ तो कि मेरी गुलबरगा की ट्रेन तो रात को थी मैंने अपने बेटे को जो बैंगलॉर में रहता है फोन करके मुझे जगाने के लिए भी कह दिया ताकि मेरी ट्रेन छूटना जाए उसने भी सही समय मुझे फोन कर दिया जब मैं उठा और घड़ी देखी तो पाया कि अभी तो ट्रेन के जाने में काफी वक्त था मैंने सुचा क्यों न थोड़ी देर और सोजाओं आधा रंटा ही सही पर अब की बार जब मैं उठा तो मेरी ट्रेन जा चुकी थी मैं अब इस पशुपेश में था कि आखिर करूँ तो क्या करूँ थी खैर मैं फोरण ही रेले स्टेशन पहुँच गया श्री परमजोती अम्मा भगवान के अनुग्रह से कुलबरगा के लिए एक ट्रेन अभी भी थी मेरे पास जो आरक्षन टिकट था वो पिछली ट्रेन का था और ये ट्रेन तो वो थी नहीं मैंने बस सर जुकाया और श्री परमजोती अम्मा भगवान से प्राथना की हेसल मव्यापी श्री परमजोती अम्मा भगवान सब संभाल लीजेगा उनकी कृबा से मुझे एक खाली सीट दिखी और मैं उस पर पैट गया जल्दी ही टीटी आ गया उसने सिवा मेरे बाकी सब के टिकेट चेक किये ये वाकाई बहुत ही चौकाने वाला था कुछ समय बाद एक और टीटी आ है हैरत की बाद ये थी कि इसने भी बाकी सारे मसाफरें के टिकेट चेक किये पर मुझे से टिकेट के बारे में पूछा तक नहीं और इस तरह मैं बिना वायद टिकेट के बिना किसी परिशानी के गुलबर का पहुच गया जो ही मैं घर पहुचा मैंने अपना सामान एक तरफ पटका और दोड़कर श्रीमोर्ती के चरणों में रखी पालगाओं पर धर पड़ा पूरे सफर में मेरी देखभाल और रक्षा करने के लिए उनका कोटी-कोटी धन्यबाब किया श्री परमजोती अम्मा भगवान ने न केवल मुझे मेरे गंतव्य स्थान तक सुरक्षित पहुचाया बलकि गलत ट्रेन में अवयद टिकेट के साथ यात्रा करने के लिए जुर्माने से भी बचाया श्री परमजोती अम्मा भगवान के प्रती आनंद की अशुधारा बह रही थी मेरी सहायता के लिए एक बार भिल वह आये थे असीमा भार आपकी चरण कमरों में सरवदा